नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने आज एक ऐसे कारनामे को अंजाम दे दिया है जो अमेरिका के अंदर बाइडेन के लिए एक बड़ा एम्बेरसमेंट बन गया है और बाइडेन को एक करारा झटका भी लगा है। और साथ ही अमेरिका में वो मीडिया संस्थाएं जो ट्रंप के एंटी चाइना कदमों की एक तरीके से आलोचना करते थे, अब वो मुंह छुपाए घूम रहे हैं। तो चलिए मैं आपको शुरुआत से सब कुछ बताता हूँ। हुआ क्या, आपसे तीन चार दिन पहले कुछ अमेरिकी लड़ाकू विमान और बॉम्बर्स जो ताइवान की सीमा में घुस गए थे। उसके बाद जो ताइवानी एयरफोर्स है उसने चीनियों को खदेड़ दिया। उसके बाद क्या हुआ कि अमेरिका ने अपने कुछ जो जंगी बेड़े थे वो रवाना कर दिए ताइवान के आसपास तैनाती के लिए और साथ ही दक्षिण चीन सागर में भी। और उसके बाद जो बाइडन ने एक तरीके से चीन को एक रिक्वेस्ट भेजी। रिक्वेस्ट ये कि आप ताइवान के यहाँ पर इस तरह की चीज़ें ना कीजिए, वहाँ पर लड़ाकू विमान ना भेजिए। और इसके बाद हुआ क्या कि इस रिक्वेस्ट को अमेरिकी मीडिया ने, खासकर कि वो मीडिया जो एंटी ट्रंप थी, उन्होंने ये शो करना शुरू कर दिया कि देखिए जो बाइडन का तरीका कितना अच्छा है, ताइवान के मुद्दे पर चीन के साथ कितने अच्छे से बातचीत के जरिए मामले को हल कर रहे हैं। अगर ट्रंप होते तो युद्ध की बात करते, जो मतलब कि अपने लड़ाकू विमान चीन के अंदर घुसा देते। तो इस चीज़ को लेकर पूरा ट्रंप का क्रिटिसिज्म हुआ और जो बाइडन की खूब मतलब कि वाहवाही होने लगी। लेकिन 24 घंटे के अंदर ही चीन ने बाइडन और बाइडन समर्थकों की हवा निकाल कर रख दी। अब चीन ने क्या किया है, चीन ने एक मिलिट्री ड्रिल को कंडक्ट किया है और इस ड्रिल में उन्होंने अभ्यास किया है अमेरिकी जंगी बेड़ों को डुबाने का। जी हाँ, अमेरिकी जंगी बेड़ों को, यानी कि जो उनके एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं बड़े-बड़े, उन्हें वो कैसे डुबाएंगे, उन्हें कैसे ख़त्म करेंगे दक्षिण चीन सागर में, इसका उन्होंने अभ्यास करना शुरू कर दिया है। और साथ ही अमेरिका को चेतावनी भी दी है कि अगर वो दक्षिण चीन सागर की तरफ आंख उठाकर भी देखेगा तो अमेरिकी नौसेना इसका जवाब कड़ाई से देगी। और सबसे मजे की बात तो ये हुई कि जहां पर ये मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट की जा रही है वहां से अमेरिकी जंगी बेड़े मात्र 250 नॉटिकल मील दूर हैं, यानी बेहद ही करीब हैं, और वहां पर इस तरह की मिलिट्री ड्रिल कंडक्ट की जा रही है। और इससे सिचुएशन तो खराब हो ही गई है, साथ ही जो बाइडन के लिए अब फेस सेविंग करना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि अब उनसे कठोर सवाल पूछे जा रहे हैं कि आप तो कह रहे थे कि चीन को बातचीत के जरिए लाइन पर लाएंगे, लेकिन चीन तो उल्टा अमेरिकी जंगी बेड़ों को डुबोने की सीधे सीधे तौर पर प्रैक्टिस कर रहा है, यानी कि वो तो आपकी नौसेना को मार कर गिराना चाहता है, एक तरीके से वो तो दुश्मन जैसा व्यवहार कर रहा है, और आप चाह रहे हैं कि हम उनके साथ गलबाइयां करें। और जो बाइडन और उनकी टीम से अब जवाब देते नहीं बन रहा है। साथ ही अब वो अमेरिकी मीडिया जो ट्रंप मतलब कि ट्रंप का अगेंस्ट थी, वो वही अब सही कह रही है कि ट्रंप की नीति ही चीन के खिलाफ कारगर होगी, इनके खिलाफ अग्रेशन ही कारगर है, चीन को उसी से दबाया जा सकता है। वही हम दक्षिण चीन सागर की बात करें तो स्थिति बहुत ही नाजुक है, क्योंकि दोनों ही सेनाएं बेहद ही करीब हैं इस समय, और कुछ भी छोटी सी दुर्घटना एक बड़े युद्ध का रूप भी ले सकती है। हालांकि आपका क्या मानना है इस खबर पर कमेंट करके जरूर बताइएगा, साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.